Hello friends, welcome back to this channel लक्ष्य तक आपके साथ स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो न्यूज़ है वो फ़ोर्थ से लेकर के सेवन्थ में तक के न्यूज़ को कवर करने वाले हैं। और इस न्यूज़ से इस सेशन में हम लोग कौन-कौन सा टॉपिक डिस्कस करेंगे, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है टॉपिक है, जैसे विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। कॉमन गुआवा ब्लू एक नई प्रजाति की खोज की गई है, कौन किसकी प्रजाति है ये अभी हम लोग देखेंगे। और एक द्वीप है जिसको टेगू नहीं बल्कि टैगू है, टापर ए की मात्रा है, टैगू लांडांग द्वीप चर्चा में है, क्यों चर्चा में ये भी देखेंगे, कहाँ पर स्थित है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है अजरक जो प्रोडक्ट है इसको जीआई टैग दिया गया है, ये कहाँ से संबंधित है, क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके आगामी एग्जाम्स के लिए, ठीक है। फिर क्या है, भारत की पहली महिला पहलवान को अपना डूडल गूगल ने बनाया है, वो कौन है, ठीक है, उनका क्या नाम है। और भी कई न्यूज़ हैं, जैसे यूनिसेफ इंडिया ने अपना अम्बे अम्बे आ, क्या कहते हैं कि एम्बेसडर नियुक्त किया है, जेजू द्वीप चर्चा में है, ठीक है। और टी एन टी उत्पादन शुरू कर रहा है, कौन सा देश शुरू कर रहा है, ये काफ़ी ये कुछ न्यूज़ और भी है जो हम लोग इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। तो प्लीज़ आपको क्या करना है, लेक्चर पूरा देखिएगा तभी आपको फ़ायदा होगा सेशन का। और अभी क्या है ना, एग्ज़ाम से कुछ मतलब जैसे कि आर ओ भी हो टल गया है और क्या कहते हैं पी सी एस भी टल गया है, जो कि आपका अक्टूबर नवंबर में होने की संभावना है। अभी क्लियर डेट नहीं है लेकिन संभावना ऐसी दिखाई जा रही है। तो आपको क्या करना है ना, करंट को लेकर के चलना है। ऐसा नहीं है कि आएगा मैगज़ीन तो हम देख लेंगे, बिल्कुल देख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उस समय ना बहुत ही ज़्यादा ब्रॉड हो जाता है, फिर वो चीज़ें आप पढ़ते तो हो लेकिन स्किप भी हो जाता है। तो अभी से अगर आप पाँच छः मिनट का वीडियो, सात मिनट का, आठ मिनट का वीडियो आप एक बार देख लेते हो, फिर जब मैगज़ीन आए उसके उसको भी अगर देख लोगे तो फिर क्या होगा, एक ही बार में वो चीज़ आपको कवर हो जाएगा, क्योंकि आपको लगेगा कि हाँ ये न्यूज़ तो मैं पहले सुन चुका हूँ या सुन चुकी हूँ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बस आपको क्या करना है, सेशन को लाइक करना है और जो आपके दोस्त हैं उनके बीच बिल्कुल शेयर कर दीजिएगा, ये रिक्वेस्ट है। बाकी जो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, काफ़ी हो गया, लेट हो गया। चलिए देखते हैं, पहला जो हमारा न्यूज़ होने वाला है वह है world press freedom. World press freedom, world press freedom Hindi में अगर इसको कहा जाए तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2024 ये इंडेक्स जारी किया गया है। क्यों जारी किया गया पहले तो ये हम लोग जान लेते हैं। तीन मई को क्या मनाया जाता है, तीन मई को क्या मनाया जाता है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। और उसी दिन ये रिपोर्ट जारी की गई, ठीक है, रिपोर्ट जारी की गई। अब अभी बताएंगे कि कौन सा देश टॉप पर है, भारत की रैंकिंग क्या है, क्योंकि क्वेश्चन पूछ लेता है। तो पहले तो हमें ये जानना है कि तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है और इस बार की जो थीम रखी गई है वो थीम क्या है, वो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकती है। देखिए यहाँ पर थीम दिया है या नहीं, नहीं दिया है। चलिए मैं आपको बता देती हूँ कि थीम जो इस बार की रखी गई है वो क्या है। अब प्रेस, यहाँ लिख दे रही हूँ, अब press A press for the, a press for the planet है तो बहुत बड़ा सा, बस आप इतना याद रख लो, बाकी मैं बोल दे रही हूँ, सुन लीजिएगा। A press for the planet, इतना आपको ध्यान रखना है। बाकी क्या है, journalism in the face of the environmental crisis, क्या है, फिर से मैं बोल रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा कि a press for the planet, journalism in the face of the environmental crisis, ये इस बार की थीम रही है। अब आगे हम लोग चलते हैं इंडेक्स के बारे में कि जो 2024 का प्रेस फ्रीडम, अ, जो 2024 का सूचकांक जारी हुआ है उसमें जो है वो टॉप पर कौन है, तो इसमें जो टॉप पर है वो है नॉर्वे। नॉर्वे पहले स्थान पर है और डेनमार्क जो है वो सेकंड स्थान पर है, यानी नॉर्वे और डेनमार्क क्रमशः प्रथम द्वितीय स्थान पर हैं, टॉप पर है रहे हैं। और सबसे नीचे की बात करें, नीचे जो है एकदम लास्ट में जो है वो कौन सा देश है, वो है इरिट्रिया। वो क्या है, इरिट्रिया, ये ध्यान रखना है। अब आते हैं अपने भारत की तरफ। भारत, भारत की रैंकिंग क्या है, क्या इसकी रैंकिंग सुधरी है या बैक हुई, क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है। अगर वो दिया रहेगा कि सुधरी है तो बोल देगा कि पिछले, अ, साल से सुधरी नहीं है, तो ऐसे दे देगा। तो आप पढ़े रहोगे तो फिर ये क्लियर कर लोगे, ठीक है। तो इस बार जो भारत की रैंकिंग है वो पिछले साल के मुकाबले जो है वो क्या है, इम्प्रूव हुई है, सुधरी है। पिछले साल के तुलना में इस बार क्या हुआ, अ, सुधरी है। कैसे सुधरी है, जैसे 2023 में क्या हुआ था, इस इंडेक्स में भारत की जो रैंकिंग थी, थी वो 161 थी, एक सौ इकसठ, इकसठवीं थी। लेकिन 2024 की बात करें तो इसमें जो सूचकांक में भारत की जो रैंकिंग है वो 159 है, एक सौ उनसठ है। तो दो अंकों का सुधार हुआ है ना, तो इस क्या हुआ है, पिछले साल के मुकाबले इस बार रैंक सुधरी है, ये आपको ध्यान रखना है। और कुल कितने देशों में इसका वो किया गया है, वो 180 देशों में, 180 देशों के इंडेक्स को जारी किया गया है। तो उम्मीद है आपको ये क्लियर हो गया होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। नेक्स्ट है हमारा कि क्या है, ये है common guava blue. Common guava blue ये क्या है, ये किस, अ, किसकी प्रजाति है, ये बटरफ्लाई की प्रजाति। ध्यान रखिएगा, कॉमन गुआवा ब्लू जो है ये बटरफ्लाई की, बटरफ्लाई की प्रजाति देखी गई है। कहाँ देखी गई है, तो जो दिल्ली फरीदाबाद बॉर्डर है, दिल्ली फरीदाबाद बॉर्डर है, वहाँ पर एक जंगल है मांगर, अ, मांगर बनी के जंगल में, ठीक है। म-, अ, जो दिल्ली फरीदाबाद बॉर्डर पर स्थित है मांगर बनी, वहीं के जंगलों में दिल्ली एनसीआर के लिए ये रेयर बटरफ्लाई जो है वो देखी गई है। बस आपको इतना ही ध्यान रखना है। आगे चलते हैं, एक द्वीप है जो कि चर्चा में है, क्यों चर्चा में है, ये भी देखते हैं। उसका नाम है टैगू लानडांग द्वीप। क्या नाम है इसका, टैगू लानडांग द्वीप। ये कहाँ पर है, जैसा कि मैंने बताया था कि इंडोनेशिया में एक ज्वालामुखी है माउंट रुआंग, ये फटी है, ठीक है, तो विस्फोट हुआ है माउंट रुआंग ज्वालामुखी में, इसलिए ये चर्चा में है। तो पहले तो ये ध्यान रखना, माउंट रुआंग ज्वालामुखी कहाँ स्थित है, इंडोनेशिया में, यहाँ भी हाल ही में विस्फोट हुआ है। और कहाँ पर, किस द्वीप पर, उत्तरी सुलावेशी में कौन सा द्वीप है, टैगू लानडोंग द्वीप है। तो ये भी ध्यान रखना है कहाँ पर स्थित है, इंडोनेशिया, इसी कारण ये चर्चा में है। नेक्स्ट न्यूज चलते हैं, क्या है, गूगल ने बनाया पहलवान हमीदा बानो का डूडल।
गूगल ने बनाया पहलवान हमीदा बानो का डूडल। चलिए देखते हैं इसमें क्या है कि भारत की पहली महिला पहलवान, भारत की पहली महिला पहलवान, क्या नाम है उनका? हमीदा बानो। हमीदा बानो, उनका रंगीन डूडल बना करके उन्हें गूगल ने क्या की है? श्रद्धांजलि दी है। और हमीदा बानो ने बाबा पहलवान को एक मिनट चौंतीस सेकंड में हरा दिया था। तो ये भारत की पहली महिला पहलवान है जिनका रंगीन डूडल गूगल ने बनाया है। उनका क्या नाम है? हमीदा बानो नाम है। हमीदा बानो को अलीगढ़ का अमेजन कहा जाता था, ये भी ध्यान रखिएगा। हमीद, हमीदा बानो को अलीगढ़ का क्या कहा जाता था? अमेजन कहा जाता था। ये देखिए यहाँ लिखा है ना, अमेजन कहा जाने लगा, तो ये ध्यान रखना। आगे चलते हैं नेक्स्ट। यूनिसेफ ने, यूनिसेफ इंडिया ने क्या किया है? करीना कपूर को नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया है। करीना कपूर को यूनिसेफ इंडिया ने नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। जे, जेजू द्वीप, ये क्यों चर्चा में है? जेजू द्वीप कहाँ पर स्थित है? ये दक्षिण कोरिया में स्थित है। जेजू द्वीप कहाँ स्थित है? दक्षिण कोरिया में है। तो ये चर्चा में क्यों है? दक्षिणी कोरिया के दक्षिण रिजॉर्ट द्वीप जेजू पर प्रतिकूल मौसम की स्थिति के कारण वहाँ पे क्या है उड़ाने, तो ये नहीं है कि क्यों चर्चा में है, ये नहीं, बस ये पूछ लेगा कि जेजू द्वीप कहाँ स्थित है, तो आपको ध्यान रखना है दक्षिण कोरिया में स्थित है। आगे चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। अभी क्या किया गया है? यूनेस्को गिलर्मो कैनो पुरस्कार 2024 प्रदान किया गया है। कौन सा पुरस्कार दिया गया है? यूनेस्को गिलर्मो कैनो पुरस्कार किसको दिया गया है? तो गाजा में फिलिस्तीनी पत्रकारों को ये प्रदान किया गया है। एकजुटता और मान्यता के संकेत में गाजा में संकट को कवर करने वाले फिलिस्तीनी पत्रकारों को ये 2024 का यूनेस्को या Guillermo Cano world press freedom पुरस्कार प्रदान किया गया है। इतना आपको ध्यान रखना, क्यों दिया गया ये भी मैंने बता दिया और किसे दिया गया ये भी बता दिया। आगे चलते हैं, ये न्यूज़ में थोड़ा सा देख लेते हैं कि भगवान श्री गणेश की प्रतिमा लेकर तीसरी बार अंतरिक्ष में जाएंगे सुनीता विलियम्स। कि, कि, इस बार कि, कितने टाइम्स हो जाएगा? थ्री टाइम्स हो जाएगा। ठीक है, ये तीसरी बार अंतरिक्ष की उड़ान के लिए तैयार है। तो ये अपने साथ भगवत गीता की पुस्तक भगवान श्री गणेश को अपना लकी चार्म बताते हुए उनकी प्रतिमा अपने साथ रखती हैं। ये बस इसलिए न्यूज़ में है, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, ये न्यूज़ है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके इकोनॉमिक्स का न्यूज़ है। भारत में जीएसटी के G S T A T, G S T A T, G S T तो पता ही होगा, और ए टी का मतलब क्या होता है? अपीलीय न्यायाधिकरण, अपीलीय न्यायाधिकरण, ठीक है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स अपीलीय न्यायाधिकरण, तो ये हो गया। तो इसके पहले अध्यक्ष के रूप में, इसके पहले अध्यक्ष के रूप में न्यायमूर्ति संजय कुमार मिश्रा को शपथ दिलाया गया है। ठीक है, और ये जो है जीएसटी से जो ये महत्व, ये जो अपीलीय न्यायाधिकरण है, ये जीएसटी से संबंधित जो भी विवाद है उनको सुलझाने के लिए क्या है, एक इम्पॉर्टेंट बॉडी है, एक महत्वपूर्ण निकाय है।
क्लियर हो गया होगा। जी, और ये जो G S T A T है, ये केंद्रीय वस्तु एवं सर्विस टैक्स अधिनियम 2017 के तहत स्थापित अपीलीय प्राधिकरण है। तो ये भी लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये किसके तहत स्थापित है? ये अधिनियम 2017 के तहत स्थापित अपीलीय प्राधिकरण है। ठीक है, जो प्रथम अपीलीय प्राधिकारी के आदेशों के खिलाफ उक्त अधिनियम और संबंधित राज्य केंद्र शासित प्रदेश जीएसटी अधिनियम के तहत विभिन्न अपीलों की क्या करती है, सुनवाई करती है। इसमें क्या होता है, एक प्रधान पीठ होता है और विभिन्न राज्य पीठें शामिल हैं। तो इतना आपको ध्यान रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, कच्छ के अजरक को मिला है जीआई टैग। कच्छ मतलब गुजरात, गुजरात में स्थित है। तो यहाँ का जो अजरक उत्पाद है उसको जीआई टैग प्रदान किया गया है। ठीक है, यहाँ के उत-, अज, अ, अजरक को क्या है, जीआई टैग दिया गया। ये अजरक है क्या? ये अजरक, ये अजरक आप यहाँ देख सकते हो, ये देखिए, ये एक कपड़ा है, ये एक कपड़ा है, ठीक है, ये कपड़ा शिल्प है, कप-, टेक्सटाइल क्राफ्ट लिखा है ना, कपड़ा शिल्प है, यानी एक सूती कपड़ा है, उस सूती कपड़े पर हाथ ब्लॉक प्रिंटिंग के लिए ये इसे क्या किया गया है, जीआई टैग दिया गया है। ये देख सकते हो ना, अजरक क-, एक कपड़ा शिल्प है जो गुजरात के सांस्कृतिक टेपेस्ट्री में एक श्रद्धेय स्थान रखता है। ठीक है, सिंध, बाड़मेर, कच्छ के क्षेत्रों में ये सूती कपड़े पर हाथ ब्लॉक प्रिंटिंग की एक सावधानी पूर्वक प्रक्रिया शामिल है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अजरक का बात करें तो ये अजरक शब्द से लिया गया, जिसका अर्थ है नील, एक प्रसिद्ध पदार्थ जिसे अक्सर नीले रंग के प्रभाव को प्राप्त करने के लिए डाई के रूप में यूज़ किया जाता है। तो इतना आपको ध्यान रखना है। तो आ, ये पूरा सेव-, चार से लेकर के सेवन्थ मई तक की न्यूज़ को आप यहाँ कवर कर दिया गया है। अब जो अगला तीन चार दिन का न्यूज़ होगा फिर आगे आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो प्लीज़ इसको अगर अच्छा लगा हो, आपके फ़ायदे के लिए हो, तो आपको लग रहा हो कि इससे आपका, आ, आपको बेनिफिट मिल रहा है, तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, कमेंट करिए एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। Thank you so much.